जय हिंद defence aspirants, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. Russian president Vladimir Putin के क्लोज एलाई के द्वारा ये कहा गया है कि अमेरिका में सिविल वॉर होना चाहिए और उसके लिए उन्होंने अपने तरफ से कई कारण बताए हैं जिससे कि Ukraine का वॉर समाप्त हो सकता है और अमेरिका में जब तक सिविल वॉर नहीं होगा तब तक ये क्रांति आपकी नहीं आएगी। तो पूरी न्यूज क्या है उसको हम आज के इस क्लास में डिस्कस करेंगे। शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि फेब 2022 से लेकर अभी तक Russia और Ukraine के बीच में युद्ध आपका चल रहा है और अब इसको दो साल पूरे होने वाले हैं, लेकिन किसी भी प्रकार से युद्ध विराम की स्थिति उत्पन्न नहीं हो सकी है, क्योंकि इस युद्ध में Ukraine का साथ जो है यूरोपियन यूनियन और अमेरिका दे रहा है। अर्थात हम कह सकते हैं कि वेस्ट के द्वारा जो है इस आग में घी आपका डाला जा रहा है। और इसी बीच जो है pro Kremlin political scientist and former adviser Russian president Vladimir Putin के द्वारा ये सजेस्ट किया गया है कि the outbreak of a civil war in America would be beneficial to Russia. अब इनके द्वारा बहुत सारी बातें इसमें तर्क कहा गया है और इन्होंने कहा है कि अगर अमेरिका में किसी प्रकार से आंतरिक संघर्ष अर्थात सिविल वॉर होता है तो ये सिर्फ Russia के लिए नहीं बल्कि ये विश्व की शांति के लिए काफी बेहतर रहेगा। और इनका नाम जो सर्जरी मार्कोव है, ये Russia के आपके political scientist और former adviser Russian leader Vladimir Putin के रह चुके हैं। और इनके द्वारा अपने इंटरव्यू में कहा गया है कि अगर अमेरिका में सिविल वॉर होता है तो उस वॉर से इंपैक्ट होकर अमेरिका के द्वारा जो है Ukraine के वॉर में जो अमेरिका मदद पहुंचा पहुंचा रहा है उसको वो रोकेगा और सिर्फ वन वीक लेटर ही पूरा विश्व ये देखेगा कि Russia Ukraine War आपका समाप्ति की ओर जाएगा और Ukraine में भी शांति स्थापित होगी, क्योंकि इस Russia Ukraine War की जो कॉन्फ्लिक्ट है उसका सबसे बड़ा जिम्मेदार अमेरिका ही है। आपको मैं बताता चलूं कि 1914 से 18, उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर 1945 जो पहला विश्व युद्ध, पहला द्वितीय विश्व युद्ध आपका चला था, उसके बाद से अमेरिका और जो सोवियत यूनियन थे एक दूसरे के एंटी हो गए थे और कोल्ड War का एरा जो है काफी लंबे समय से चला। सब कहते तो ये भी हैं कि अब कोल्ड War का सेकंड वर्जन आपका चल रहा है, जहां पर सब डायरेक्ट तो युद्ध नहीं कर रहे हैं लेकिन दूसरे की इकोनॉमी को किस प्रकार से प्रभावित किया जा सके, अपने इंटरेस्ट को आगे ले आकर, इस पर जो है सबका फोकस है। और इस प्रकार से जो है सभी देश आपके आगे बढ़ते भी जा रहे हैं। हम देख रहे हैं कि Ukraine इस युद्ध में इतने लंबे समय से इसीलिए टिका हुआ है क्योंकि उसको जो है वेस्ट का, वेस्टर्न वर्ल्ड का जो है आपका समर्थन मिला हुआ है। आगे ये कहते हैं कि Russia does not wish for war, wish war for anyone, even Americans. He said, continuing as per music, no we do not wish it, we do wish it, we know If something really start in America, civil war in Ukraine will stop one week later. क्योंकि अमेरिका खुद नहीं चाहेगा कि उसके इंटरेस्ट किसी प्रकार से प्रभावित हों, इसलिए हम चाहते हैं कि अमेरिका में सिविल वॉर आपका हो सके। अब ये तो देखना होगा अमेरिका में सिविल वॉर होगा क्या, उसका सब्जेक्ट क्या रहेगा, लोग उसके लिए आते हैं कि नहीं आते हैं। और ये भी बताते चलूँ, इस साल जो है बहुत सारे देशों में काफ़ी बड़े-बड़े इलेक्शंस हैं, जैसे कि अमेरिका में, बांग्लादेश में, भारत में, पाकिस्तान में, अमेरिका में। और चुनाव को प्रभावित करने के लिए भी जो है सभी देशों के द्वारा कुछ ना कुछ आपके प्रयत्न तो किए ही जाते हैं। इसमें जो अमेरिका का इलेक्शन पिछले बार का हुआ था उसमें Russia की भूमिका को हाईलाइट आपका किया गया था, किस प्रकार से Russia ने इन्फ्लुएंस इस वॉर को आपका किया हुआ है। यहाँ पर आप इस मैप को देख सकते हैं, Russia और Ukraine का इलाका, यहाँ पर सी ऑफ अजोव और ब्लैक सी आता है और Russia की मूवमेंट काफ़ी तेज़ी से चल भी रही है और Russia ने ऑलमोस्ट Ukraine की ज़्यादातर आर्मी को जो है आपका न्यूट्रलाइज, डिस्ट्रॉय आपका कर भी दिया है। Russia भी इस समय के आपके इंतजार में है कि किस प्रकार से अमेरिका में इलेक्शन हो, वहाँ पे सत्ता परिवर्तन हो और उसके बाद ही हम अपने जो रणनीति को लेकर आगे बढ़े हैं उसको हम कामयाब कर सकें। वहीं पर रशियन लीडर्स और फॉर्मर उनके जो pro-Kremlin political scientist हैं उनके द्वारा कहा गया है कि we wish our self peace in the new year and for those live in the Ukraine to get rid of this colonial junta American force upon them. यानी कि उनका कहना है कि Russia का कहना है कि उनके पॉलिटिकल लीडर्स का कहना है कि अमेरिका के द्वारा एक प्रकार का राजनैतिक जो जुनता है, अर्थात इसको हम कहेंगे मिलिट्री कू है, उसको Ukraine के ऊपर थोप दिया गया है और इससे Ukraine को बाहर निकलना होगा। Ukraine तभी बाहर निकल पाएगा जब वो अमेरिका और यूरोपियन देशों का समर्थन लेना बंद कर दे। अभी हाल ही में Russia ने काफ़ी तेज़ी से हमले जो हैं Ukraine के ऊपर आपके किए हैं, जिसमें सिंस 29 दिसंबर से अभी तक देखें तो 300 मिसाइल्स Russia के द्वारा आपकी लॉन्च की गई है, 200 ड्रोन अटैक्स आपका Ukraine की तरफ किया गया है और मीडिया का यही कहना है। और Russia भी चाहता है कि इसको जल्द से जल्द हम समाप्त करें, लेकिन मेरे ख्याल से Russia इस बात का भी जो है वेट कर रहा है कि किस प्रकार से सत्ता परिवर्तन हो अमेरिका में और हम उसका फायदा उठाकर अपने क्रियाकलापों को आगे आपका बढ़ा सकें। तो युद्ध तो काफ़ी संघर्षपूर्ण है, इसको देखा भी जाएगा किस प्रकार से आपका आगे चल रहा है और भविष्य में किस तरीके से जो है इसकी भूमिका आपकी बना करती है। एक तरफ तो आपका इसराइल हमास वॉर चल रहा है, जिसमें अभी तो युद्ध विराम हो चुका है, एक महीने के लिए हुआ है, और हमास ने कहा है कि हम जो है जितने भी हमारे पास हमने लोगों को हॉस्टेज बनाया उनको हम रिलीज करेंगे। इजिप्ट के माध्यम से वहां पर अभी सीज फायर हुआ है, लेकिन यहाँ पर सीज फायर नहीं हो रहा। क्यों? क्योंकि कोई चाहता नहीं कि सीज फायर हो। और अगर आप रशियन इकोनॉमी देखें तो Russia का जो एक रूबल है तो वो अब तो रुपए से भी कमजोर हो चुका है। तो अमेरिका तो पूरा चाहता है कि Russia के हम इकोनॉमी को, उनके जो क्रूड ऑयल एक्सपोर्ट करते हैं उसको किस तरीके से प्रभावित कर पाएँ, क्योंकि अगर आपको नंबर वन होना है तो नंबर टू वाले को जो है आपको लाइन से हटाना ही पड़ेगा। देखते हैं कि इस युद्ध में आपका क्या होगा। इसी के साथ मैं बताऊं कि आप सभी SSB Crack Exam के इंटरव्यू ऑनलाइन और रिटन कोर्सेज में एनरोल होकर अपने आने वाले एग्जाम की तैयारी जरूर करें और War रिटन कोड का यूज कर लें। जय हिंद एंड बेस्ट ऑफ लक।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB Interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।